कल मैंने जब ये chicken का पकौड़ा बनाया था ना तो इतना ज़्यादा टेस्टी बना था कि बनते ही सफाचट हो गया और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो यहाँ हमने बोनलेस chicken लिया है और इस तरीके से ना छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। अब इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून तीखा लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और आधा नींबू का रस डाल के सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद डालेंगे वन टीस्पून अजवाइन, टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर, टू टेबल स्पून बेसन, वन टीस्पून नमक डालेंगे और एक अंडा डाल देंगे। और यहाँ हमने पालक और एक प्याज और चार पांच हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया है, तो इसे भी डाल के अच्छे से chicken में मिला लेना है। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और chicken को डाल के सब तरफ़ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये करारे कुरकुरे और अंदर से बहुत ही जूसी chicken pakora बनके तैयार हो गया। यकीन मानिए इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना, अगर आप एक बार खा लिए ना तो आपका भी ये फेवरेट हो जाएगा। और इस बरसात में तो एक बार बनाना बनता है इसे। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आया हो तो मुझे फॉलो और सब्सक्राइब कीजिएगा।